नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rajasthan LDC भर्ती, जो कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा 2018 में एलडीसी भर्ती निकाली गई थी और जिसका परिणाम अभी कल ही जारी, कल या परसों इसका परिणाम जारी किया गया था। कट ऑफ आप सभी ने देख ली है और जिन विद्यार्थियों का इसमें चयन हुआ है उन्हें बहुत बहुत बधाई, वो अपनी टाइपिंग की तैयारी अब कर सकते हैं। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अब एलडीसी भर्ती पर जो कोर्ट का स्टे आता है वो अब नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो अधीनस्थ बोर्ड है उसने केविएट दायर कर दी है राजस्थान हाई कोर्ट जयपुर में और जोधपुर दोनों में अधीनस्थ बोर्ड ने केविएट लगा दी है। अब इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि केविएट क्या है और इसका क्या प्रभाव पड़ेगा इस भर्ती पर। और इसी के साथ भर्ती को अटकाने को लेकर कई तरह की बातें भी सामने आ रही है, जिनमें हम बात करें कि जैसे कई विद्यार्थियों के द्वारा भी ये मांग की जा रही है कि इसमें सवर्णों को 10% आरक्षण इसमें दिया जाए, तो ये एक सबसे बड़ी मांग इस भर्ती के लिए उठाई जा रही है। और इसी के साथ कई विद्यार्थियों को जो प्रश्न इसमें डिलीट किए गए हैं, जैसा कि कई विद्यार्थियों का कहना है कि जो सही प्रश्न थे, जिनके सही आंसर थे, उनको भी इसमें डिलीट कर दिया गया, जिससे कई विद्यार्थी जो सिलेक्शन है उससे भी बाहर हुए हैं, कई विद्यार्थी इससे प्रभावित भी हुए हैं। उस पर भी हम आगे बात करेंगे। तो आपका भी अगर भर्ती से जुड़ा हुआ कोई सवाल है जिसमें आपको लगता है कि ये चीज़ गलत हुई है, नीचे कमेंट्स बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जो rsmssb है उसने केविएट लगाई है, उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। इसका भर्ती पर यह प्रभाव पड़ेगा कि जैसे कोई भी अगर विद्यार्थी इस भर्ती को लेकर किसी भी बात को लेकर अगर कोर्ट में जाता है तो जो कोर्ट है वो उस पर स्टे नहीं लगाएगा। पहले जिसने भी ये केविएट लगाई है, यानी कि जैसे कि RSSB ने ये केविएट लगाई है, ये प्रूफ आपके सामने है, यहाँ आप देख सकते हैं केविएट जो लगाई है ये इसका प्रूफ है। तो यहाँ पर आरएस यानी कि अधीनस्थ बोर्ड को जो केविएट लगाई है, सॉरी जिसने भी याचिका लगाएगा कोई भी विद्यार्थी कोर्ट में किसी भी बात को लेकर, किसी प्रश्न को लेकर, या उसे और भी कोई आपत्ति है बोर्ड के परिणाम को लेकर, भर्ती से जुड़ी हुई कोई भी आपत्ति है, तो उसको लेकर अगर वो कोर्ट में जाता है तो कोर्ट उस पर अचानक से स्टे नहीं लगाएगा, बल्कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को एक मौका दिया जाएगा कि वो भी अपनी बात रखे, अपना पक्ष रखे, और उसके बाद कोर्ट अपना निर्णय करेगा कि भर्ती पर स्टे लगाया जाना चाहिए या नहीं। यही केविएट का मतलब होता है। केविएट लगाने के पीछे का यही उद्देश्य है कि भर्ती प्रक्रिया को अचानक से रोका नहीं जाए, वो प्रक्रिया जारी रहे और उन्हें उनका जो बोलने का पक्ष है वो दिया जाए, वो अपनी बात रख सकें। तो यह ये इसका लगाने के पीछे रीज़न यही है कि भर्ती प्रक्रिया को यथावत रूप से जारी रखा जाए, जिससे परेशानी ना आ सके।
तो ये केविएट आप देख लीजिए, जयपुर बेंच में लगाई गई है और इसको हम थोड़ा सा डिटेल से भी देख लेते हैं ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। तो यहाँ पर आप देखिए सिविल रिट पिटीशन नंबर दिए गए हैं, 2019 में लगाई गई है। अब यहाँ पर आप इसको ध्यान से अगर देखेंगे तो सारी बातें आप समझ जाएंगे। तो यहाँ आप देखिए, यहाँ पे लिखा गया है Rajasthan high court rules and let nothing be done till the applicant is heard in the matter. यानी कि जिसने भी ये केविएट लगाई है उसका पक्ष सुने बिना मतलब भर्ती प्रक्रिया पर रोक नहीं लगाए। आसान शब्दों में हम इसको यही समझ सकते हैं। यहाँ पर यही लिखा गया है, heard in the matter, the particular of the person who may file the writ are given below. यानी जिसने भी ये रिट लगाई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो केविएट लगाई है ये किसने लगाई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं the vakalatnama on behalf of Rajasthan staff selection board is submitted herewith. और ये हम्बल एप्लीकेंट यानी जिसने ये केविएट लगाई है रमेश कुमार कुमावत, प्रोग्रामर है RSSB, यानी कि अधीनस्थ बोर्ड ने ही ये केविएट लगाई है, जयपुर में लगाई है। और जोधपुर का प्रूफ भी आप देख सकते हैं, ये जोधपुर में भी ये केविएट लगाई है। तो दोनों जो हाई कोर्ट है उनमें लगा दी गई है ताकि भर्ती प्रक्रिया पर किसी भी तरह का स्टे नहीं मिले। अब बात करते हैं कि भर्ती को लेकर कई तरह की बातें जो सामने आ रही है। एक मैटर तो हमने आपको बता ही दिया है कि 10% वाला जो आरक्षण है वो विद्यार्थियों की मांग है कि इसमें भी लागू किया जाए। और उसके साथ दूसरी जो बात सामने आई है कि एक रोल नंबर ऐसा पाया गया जिसका परिणाम नॉन टीएसपी में भी है, उसका रोल नंबर है और टीएसपी में भी रोल नंबर है, यानी वो दोनों ही क्षेत्रों में पास है। तो ये एक चीज़ भी अलग मिली यहाँ रिजल्ट में देखने को। और इसी के साथ प्रश्नों को डिलीट करने के करने को लेकर विद्यार्थियों की काफ़ी प्रॉब्लम सामने आई है, जिनमें कुछ विद्यार्थियों को कहना है कि सही प्रश्न को ज़बरदस्ती डिलीट कर दिया गया और नॉर्मलाइजेशन को लेकर भी कई तरह की समस्याएं सामने आ रही है। और जाहिर सी बात है, 9 लाख विद्यार्थियों ने एग्ज़ाम दिया है, 9 लाख में से कई विद्यार्थी इस भर्ती को कोर्ट में लेकर ज़रूर जाएंगे। और ये नियम भी है, आप सभी जानते हैं, कोई भी वैकेंसी कोर्ट में जाने के बिना कभी भी पूरी नहीं होती है, राजस्थान की अगर हम बात करते हैं तो वो सब तो चलता रहेगा। तो कमियां, कई कमियां हैं जिन पर विद्यार्थियों को शिकायत है, लेकिन फ़िलहाल rsmssb ने ये केविएट लगाई है जिससे अचानक से भर्ती पर स्टे नहीं आएगा। मैं ये नहीं कहता कि स्टे नहीं आ सकता, लेकिन उससे पहले अधीनस्थ बोर्ड को एक मौका दिया जाएगा कि वो कोर्ट में जाकर अपनी बात रखे और उसके बाद कोर्ट डिसाइड करेगा कि भर्ती पर स्टे लगेगा या नहीं। अब उसके बाद बात करते हैं, कई विद्यार्थियों ने मुझसे दोबारा भी पूछा कि टाइपिंग कब होगी। जैसा कि हमने कल भी आपको बताया था कि टाइपिंग अब 3 से 4 महीने के बाद होगी।
कल न्यूज़पेपर में भी इससे जुड़ी हुई खबर आई थी और इसी के साथ आप सभी जानते हैं आज आचार संहिता लग चुकी है। अब चुनाव से पहले कोई भी कार्य नहीं होगा, हालांकि परिणाम जारी कर दिया है। तो जो भी विद्यार्थी अच्छे नंबर हैं जिन विद्यार्थियों के, वो अपनी टाइपिंग की तैयारी जारी रखिए। अभी आपको पर्याप्त समय मिलेगा, तीन महीने आप मान के चलिए, उसी के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो ये भर्ती से जुड़ा हुआ आज का अपडेट था। और आपको एलडीसी भर्ती को लेकर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें, ताकि हम उसको सभी के साथ, पूरे राजस्थान के साथ, सभी विद्यार्थियों के साथ उसे शेयर कर सकें। और आपकी प्रॉब्लम अगर बड़ी है तो हम उसका समाधान, हम उसको सभी के सामने उसको उठाने की भी पूरी कोशिश करेंगे। तो कमेंट्स बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। धन्यवाद।